हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माई चैनल, इस डिजाइन को तयार करने के लिए सबसे पहले हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है कपड़े की लंबाई हमने 29 इंच ली है और इसकी चोड़ाई हमने 7 इंच ली है डिजाइन को परफेक्ट सेप में बैठाने के लिए हमने कपड़े के ऊपर ऐसे बाकरम को चिपका दिया है अब हमें यहां से कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और हाफ इंच की दूरी पे हमें ऐसे एक बराबर में सीधी सिलाई चला देनी है इस तरीके से आप इस डिजाइन को इजी स्टेप में तयार कर सकते हैं फिर से हम कपड़े को यहां पर ऐसे फोल्ड करेंगे और हाफ इंच की दूरी पे हम एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोजाना एक नई डिजाइन की वीडियो देखना चाते हैं तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करके घंटे को बजा कर आल का उप्सन सलेक्ट करें जिससे हमारी नेक्ष्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी बिलकुल इसी तरीके से फ्रेंड हमें थोड़ी थोड़ी दूरी पे कपड़े को ऐसे फोल्ड करके लंबी लाइन वाली डिजाइन बना कर कपड़े में तयार कर लेनी है तो ये देखिए हमने पूरे कपड़े में लंबी लाइन की ऐसी डिजाइन बना ली है डिजाइन को हम अच्छे से इस्तरी कर लेंगे इस्तरी करने के बाद डिजाइन की लंबाई कितनी है ये नाप लेते हैं डिजाइन की लंबाई 11 इंच है 11 इंच की लंबाई नापने के बाद अब हमें 2 इंच और एक लंबा सा कपड़ा लेना है कपड़े को हम दोनों साइट से ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके किनारे के साइट में एक बराबर में सीधी सिलाई चलाते हुए हम चोड़ी पट्टी की डोरी तयार कर लेंगे तो ये देखिए हमने चोड़ी पट्टी की डोरी तयार कर ली है अब हमें इसकी कटिंग करनी है तो उसके लिए हम दो इंच की लंबाई नापेंगे और यहां से कट कर लेंगे सेम साइज का हमें ऐसी धे सारी चोड़ी पटी की कटिंग कर लेनी है हमने ऐसी धे सारी चोड़ी पटी की कटिंग कर ली है अब हमें चौडी पट्टी को डिजाइन में यहाँ पर लगाना है यह देखिए, डिजाइन के किनारे के साइड में चौडी पट्टी को ऐसे फोल्ड करकी लगाएंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे एक के बाद एक थोड़ी थोड़ी दूरी पे हमें चोड़ी पट्टी को ऐसे फोल्ड करकी लगाते जाना है और किनारे के साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहां से धागे को कट कर लेंगे हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है डिजाइन के लंबाई और चोड़ाई के बराबर हमें एक कपड़ा लेना है कपड़े को हमें डिजाइन के उपर ऐसे लगाना है और इसके किनारे के साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है अब हम यहां से धागे को कट करेंगे और कपड़े को सीधा करेंगे डिजाइन को परफेक्ट सेप में बैठाने के लिए हम कपड़े के ऊपर की साइट से भी एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे अब हमें यहां से धागे को कट करना है और डिजाइन को हमें ऐसे फोल्ड करके सीधा करना है डिजाइन को परफेक्ट सेप में बैठाते हुए अब हमें यहां किनारे के साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है यहां से हम धागे को और एश्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे एश्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद अब हमें चकोर सेप में कटा हुआ धेर सारा कपड़ा लेना है जिसकी लंबाई और चोड़ाए दोनों साड़े तीन इंच है कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हमें डिजाइन बनाना है और यहां किनारे की साइड में ऐसे लगाना है अब हम इसके उपर सिलाई चला लेंगे एक के बाद एक सारे कपड़े को हम बिल्कुल इसी तरीके से फोल्ड करते जाएंगे और यहां किनारे की साइड में लगाकर इसके उपर हम सिलाई चला लेंगे अभी तक आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब करके घंटे को बजा कर आलका ओप्सन सलेक्ट करें जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी इस लायन को कम्प्लीट करते हुए अब हम यहां से धागे को और एश्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे एस्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बात फ्रेंड हमें आस्तिन का कपड़ा लेना है आस्तिन की लंबाई हमने साड़े 12 इंच ली है और इसकी चोड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं आस्तिन की चोड़ाई हमने साड़े 19 इंच ली है आस्तिन के लंबाई फ्रेंड आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते ही आस्तिन के कपड़े में यहां किनारे के साइड में हमें छोटे-छोटे चूनट बना लेने हैं एकदम छोटे-छोटे वाले हमें चूनट बनाने हैं चूनट बनाने के बाद अब हम यहां से धागे को कट करेंगे और आस्तिन के कपड़े में हम डिजाइन को ज्वाइंट करेंगे तो ये रह हमारा डिजाइन आस्तिन में इस डिजाइन को हम ऐसे ज्वाइंट करेंगे आस्तिन के कपड़े को डिजाइन में ज्वाइंट करने के बाद फ्रेंड अब हमें यहां से एश्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद अब हम डिजाइन को सीधा करेंगे तो ये देखे फ्रेंट, डिजाइन के सिलाई करने के बाद हमारे डिजाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा, लेकिन इस डिजाइन को और भी सुन्दर बनाने के लिए हम इस डिजाइन में मोती को लगाएंगे हमने वाइट कलर का बड़े साइज में मोती लिया है मोती को सुई धागा के मदद से चोड़ी पट्टी के बीच-बीच में ऐसे लगा देना है वैसे आप मोती का कलर आप अपने पसंद के अनुसार ले सकते हैं चोड़ी पट्टी में मोती को लगाने के बाद फ्रेंड हमारा डिजाइन देखिए और भी प्यारा लग रहा है ये देखी कितना प्यारा लग रहा है मोती के साथ ये डिजाइन अब हम यहाँ से धागे को लॉक कर देंगे धागे को लोग करने के बाद फ्रेंड हमारा जो उपर की साइट का डिजाइन है उसमें भी हमें सुई धागा के मदद से या फैबरिक ग्लू के मदद से डिजाइन में मोती को लगा देना है जिससे हमारा डिजाइन और भी प्यारा लगेगा साइड से आपका डिजाइन कुछ इस तरीकी का दिखेगा मिलते हैं नेश्ट वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग